पूरे तरीके से जो है संसद का घेराव होगा और आप देखोगे कि ये इस सरकार को हमारे सामने झुकना पड़ेगा, क्योंकि ये सरकार युवाओं की सरकार है, ये सरकार भारत देश की सरकार है और हम भारत देश के बच्चे हैं, हम कोई पाकिस्तान या अमेरिका से नहीं आए हैं, तो हमारी आवाज़ को सुनना पड़ेगा।
प्रदर्शन हो रहे हैं, कभी Railway Group d का होता है, कभी एसएससी का होता है, कभी ssc gd का होता है, कभी जो है यूपीएससी का होता है, कभी बैंकिंग का होता है, तो वो क्यों हो रहे हैं? देखिए, पहली बात तो एग्जाम नहीं हुई है और जिसके एग्जाम हो गए उनके रिजल्ट नहीं आते हैं और जिसके रिजल्ट आते हैं उनकी ज्वाइनिंग नहीं होती है। निठल्ली सरकार है, सोई हुई सरकार है, कुंभकर्ण की नींद सो रही सरकार, इसको पता नहीं है कि युवाओं के बारे में जो है सोचना चाहिए। तो सभी युवाओं को जो है एक मंच पे आना चाहिए और बुलंद तरीके से जो है आवाज उठानी चाहिए। रोजगार मिला होता तो आज हम प्रदर्शन नहीं कर रहे होते। पूरे तरीके से जो है युवाओं का शोषण किया गया है और हर एक सेक्टर को जो है प्राइवेट किया गया है।
नमस्कार साथियों, मैं पूजा माथुर। अभी हाल ही में आप, आप लोग देख रहे हैं बेरोजगारी और महंगाई, कितने ना जाने कितने मुद्दे हैं जो आ रहे हैं सामने, और हमारे जो मध्यम वर्गीय छात्र हैं, युवा हैं, वो बेरोजगार बैठे हैं। कितना ही लोग प्रदर्शन कर रहे हैं, जगह जगह प्रदर्शन हो रहे हैं। तो उसी पर ही जो है आज मैं चर्चा कर रही हूँ, क्योंकि हमारे साथ जुड़े हैं एक युवा। आप क्या सोचते हैं?
देखिए, पहली बात तो एग्जाम नहीं हुई है और जिसके एग्जाम हो गए उनके रिजल्ट नहीं आते हैं और जिसके रिजल्ट आते हैं उनकी ज्वाइनिंग नहीं होती है। मैंने ssc gd दो हज़ार अठारह का एक पेपर दिया था, उसका मैंने ऑल टेस्ट क्वालिफाई करे हैं, मेडिकल करा, फिजिकल करा, टेस्ट करा, मेरिट में नंबर आया, उसके बावजूद जो है आज तक हमारे को ज्वाइनिंग नहीं हुई है। चार साल हो चुकी हैं, दर दर की ठोकरें खा रहे हैं। रिक्वेस्ट कर रहे हैं सरकार से कि किसी भी तरीके से जो है इन युवाओं के भविष्य की तरफ जो है ध्यान दिया जाए ताकि इनका जो भविष्य है वो उज्जवल बने। लेकिन आज तक जो है वो युवा सिर्फ और सिर्फ जो है दर दर की ठोकरें खा रहे हैं, लेकिन सरकार ने आज तक उन पर ध्यान नहीं दिया है। दूसरी तरफ Railway Group d की मैं बात करता हूँ, कुछ आंकड़े मैं आपके सामने प्रस्तुत करना चाहता हूँ। ये फॉर्म दो हज़ार उन्नीस के अंदर आया था, टोटल वैकेंसी एक लाख तीन हज़ार सात सौ उनतालीस थी, जिसमें से प्रत्येक स्टूडेंट से जो है पाँच पाँच सौ रुपये की एक मोटी फीस जो है वसूली गई थी। टोटल जो आय थी वो आठ सौ चौंसठ करोड़ रुपए की जो है इसमें सरकार को हुई। तीन साल हो चुके हैं। कई बार जो युवा है इस मुद्दे पे जो है काफ़ी बार जो है उन्होंने ट्रेंड करवाया है ट्विटर पे, लेकिन उसके बावजूद भी जो मैं कहूँगा कि ये सरकार पूरी तरह से जो है निठल्ली सरकार है, सोई हुई सरकार है, कुंभकर्ण की नींद सो रही सरकार। इसको पता नहीं है कि युवाओं के बारे में जो है सोचना चाहिए, क्योंकि इनको सिर्फ और सिर्फ जो है कुर्सी से मतलब है, सिर्फ और सिर्फ सत्ता से मतलब है। लेकिन मैं इनको बताना चाहता हूं कि देखिए, आप एक बार जो है धोखा कर से करके जो है युवाओं से जो है छलावा कर सकते हो, सत्ता में आ सकते हो, लेकिन अगर आपको फिर से अगर कुर्सी पे आना है तो इन युवाओं की आवाज़ को आपको सुनना पड़ेगा, क्योंकि आपके चुनाव जो है टाइम पे हो जाते हैं, लेकिन हम युवाओं के जो एग्जाम है वो टाइम पे नहीं होते हैं। तो आपको जो है सोचना पड़ेगा और बिल्कुल जो है इस पे ध्यान देना पड़ेगा। अगर नहीं ध्यान दोगे तो ये युवा जो है आपको दिखाएगा कि युवाओं की ताकत क्या होती है। और आप देखिए, एक करोड़ छब्बीस लाख लोगों ने जो है फॉर्म भरा था, लेकिन मुझे मुझे बड़ा दुख होता है इस बात पे कि उसके बावजूद जो है आज युवा जो है अपने हक के लिए, अपने अधिकारों के लिए जो है आवाज़ नहीं उठा पा रहा है। तो मैं सभी युवाओं से ये कहना चाहता हूँ कि अपने हक के लिए जो है आवाज़ उठाओ, किसी से डरने की ज़रूरत नहीं है, किसी के अंधभक्त या चमचा बनने की ज़रूरत नहीं है। आप निष्पक्ष निस्वार्थ होके सत्यमेव जयते, सच का साथ दो। I stand with truth. तो मैं वही कहता हूं कि अपने लिए आवाज़ उठा उठाओ, अपने परिवार के लिए आवाज़ उठाओ, क्योंकि पार्टी विशेष से बिलोंग मत करो। तो सभी युवाओं को जो है एक मंच पे आना चाहिए और बुलंद तरीके से जो है आवाज़ उठानी चाहिए।
कितने टाइम से आप जो है प्रदर्शन कर रहे हैं इस पे?
देखिए, हमारा प्रदर्शन काफ़ी लंबे समय से चल रहा है, पिछले दस महीने से ssc gd का हमारा प्रदर्शन चल रहा है, लेकिन सरकार ने अभी तक कोई जो है सुनवाई नहीं की है। सिर्फ और सिर्फ जो है हमें आश्वासन दिया गया है कि आपकी आवाज़ को सुना जाएगा, आपके हक में जो है फैसला लिया जाएगा। और अब जो है हम युवाओं ने एक निर्णय लिया है, सरकार को ये अल्टीमेटम दिया है कि अगर नवंबर महीने में अगर इन युवाओं की अगर आवाज़ को नहीं सुना गया तो दिसंबर महीने में ये दिखा देंगे हम कि युवाओं की ताकत क्या होती है और पूरे तरीके से जो है संसद का घेराव होगा। और आप देखोगे कि ये इस सरकार को हमारे सामने झुकना पड़ेगा, क्योंकि ये सरकार युवाओं की सरकार है, ये सरकार भारत देश की सरकार है और हम भारत देश के बच्चे हैं, हम कोई पाकिस्तान या अमेरिका से नहीं आए हैं। तो हमारी आवाज़ को सुनना पड़ेगा और हमारी शिकायत है और बिल्कुल जो है हमें पूरी पूरी उम्मीद है कि सरकार जो है हमारी सुनेगी।
पर सरकार तो कह रही है कि युवाओं को जो है रोजगार मिला है, आप बता रहे हैं इस तरीके से।
नहीं नहीं, अगर रोजगार मिला होता तो आज हम प्रदर्शन नहीं कर रहे होते। और देखिए, प्रत्यक्ष को प्रमाण की जरूरत नहीं होती है, सत्य को परेशान किया जा सकता है, पराजित नहीं किया जा सकता। और सत्य यही है कि युवाओं को रोजगार नहीं मिला है। आप देखिए ना, आए दिन जो है देश में प्रदर्शन हो रहे हैं, कभी Railway Group d का होता है, कभी एसएससी का होता है, कभी ssc gd का होता है, कभी जो है यूपीएससी का होता है, कभी बैंकिंग का होता है। तो वो क्यों हो रहे हैं? अगर उनको अगर जॉब मिली होती, अगर उनको रोजगार मिला होता तो मैं समझता हूँ आज वो प्रदर्शन नहीं होते, लेकिन उनको रोजगार नहीं मिला, उनका उल्टा रोजगार छीना गया है। मैं आपको आंकड़े बताना चाहता हूं, पिछली बार जब कोरोना आया था दो करोड़ लोगों के जो है रोजगार छिन गए थे। इस बार जब कोरोना आए कोरोना आया तब नब्बे लाख लोगों का जो है रोजगार छिन गया। तो मैं पूछना चाहता हूं इसके अंदर सरकार से कि आपने जो है उनके लिए क्या किया? तो सरकार को जो है जवाब देना पड़ेगा। और देखिए, जिस तरह से किसानों के संघर्ष की जीत हुई है, मैं समझता हूं कि युवाओं के संघर्ष की भी जो है जीत होगी, क्योंकि हाँ जी,
पर उनका कहना है युवा तो खुश हैं, हमारे साथ हैं।
बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। देखिए, बोलने को वो कुछ भी बोल सकते हैं क्योंकि मीडिया उनकी है और आप जानते पूरा I T cell जो है उन्होंने बिछा रखा है। तो ये सिर्फ दिखावा है, ये एडवर्टाइजमेंट है। और दुनिया को देखिए, हाथी के दांत दिखाने के कुछ और खाने के कुछ और होते हैं, लेकिन जो वास्तविकता है वो वास्तविकता ही रहेगी, वो अटल है, विरल है, आप उसको जो है गलत साबित नहीं कर सकते। और इन्होंने कई बार हमें कोशिश करी है कि आप देखिए ना, किसानों को कितनी बार जो है बदनाम करने की कोशिश की गई, ये तो आतंकवादी हैं, ये तो नक्सलवादी हैं। क्या कर पाए? नहीं कर पाए, क्योंकि वो सत्य मतलब वो अटल था, वो अपनी जगह सही थे। और मैं कहना चाहता हूं, अगर वो कानून अगर गलत था तो बनाया क्यों, और अगर वो सही था तो फिर वापस लिया क्यों? तो बिल्कुल जो है पूरे तरीके से जो है ये केंद्र सरकार फेल है युवाओं को रोजगार देने में और किसानों के प्रति। जिस तरह से इन्होंने दस महीने में सोचिए सात सौ किसान जो शहीद हुए हैं, तो मैं उन सभी को जो है नमन करता हूं और उनके संघर्ष को मैं दिल से सैल्यूट करता हूं।
अच्छा, ये जो निजीकरण, जितनी भी सरकारी संस्थाएं हैं उसका निजीकरण हो रहा है, उसको आप कितना सही मानते हैं?
मैं बिल्कुल सही नहीं मानता, क्योंकि मैं इसलिए सही नहीं मानता क्योंकि युवाओं का शोषण हो रहा है, युवाओं को जो है रोजगार कहाँ मिल रहा है।
किस तरीके का शोषण हो रहा है?
शोषण ऐसे हो रहा है कि जैसे आप देखिए ना, हर एक सेक्टर को जो है प्राइवेट किया गया है। जैसे पहले जब दस लोगों को रोजगार मिलता था, आज सिर्फ जो है दो लोगों को रोजगार मिल रहा है, तो आठ लोगों का जो रोजगार है वो तो छिन गया ना। तो केंद्र सरकार उन आठ लोगों के लिए क्या कर रही है, मैं ये पूछना चाहता हूं। अगर उन आठ लोगों के लिए भी अगर एक सही फैसला अगर लिया जाता, उनके भविष्य को अगर देखा जाता, तब मैं मानता कि हाँ केंद्र सरकार ने सही करा है। लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। पूरे तरीके से जो है निजीकरण किया गया है, पूरे तरीके से जो है युवाओं का शोषण किया गया है और हर एक सेक्टर को जो है प्राइवेट किया गया है। तो मैं मानता हूं कि युवाओं का जो रोजगार है वो छीना गया है और आम आदमी का रोजगार भी जो है छीना गया है।
पर निजीकरण को आप बता रहे हैं कि रोजगार छीना जा रहा है, पर निजीकरण तो प्रधानमंत्री बोल रहे हैं कि बिल्कुल बहुत बेहतर है उसके युवाओं के भविष्य के लिए और आगे भी बेहतर ही जो रहेगा, ये रोजगार बढ़ेगा इससे।
बिल्कुल नहीं, बिल, बिल्कुल नहीं। ये कुछ लोगों के लिए, मैं मैंने कहा ना, एक विशेष जो तबका है उसके लिए बेहतर हो सकता है, उनके लिए अच्छा हो सकता है, लेकिन सबके लिए अच्छा नहीं है। और अपना
किस तरीके का विशेष तबका?
जो सिर्फ पूंजीवादी तबका है, कुछ लोग जो वी I P लोग हैं, जो बिजनेसमैन लोग हैं, उनके लिए अच्छा हो सकता है, लेकिन सबके लिए अच्छा नहीं है। सबके लिए उसी दिन अच्छा होगा जिस दिन एक नीचे से नीचे तबके का जो इंसान, उसको भी जो है उतनी वैल्यू मिलेगी, उसको भी जो है वो रोजगार मिलेगा, वो सभी साधन मिलेंगे, वो सभी सुविधाएं मिलेंगी जितना एक वी I P को मिलता है। और देखिए मैं एक बात कहना चाहता हूं, एक चोर होता है वो आपकी ज्वेलरी लूट सकता है, आपका फोन लूट सकता है, वो एक छोटी मोटी चोरी कर सकता है, लेकिन जो एक राजनीतिक चोर होता है वो आपका पूरा, मैं कह रहा हूं, कैरियर तबाह कर सकता है, आपका पूरा हेल्थ सिस्टम जो है तबाह कर सकता है, आपका भविष्य बर्बाद कर सकता है। तो वही हो रहा है युवाओं के साथ, वही हो रहा है, उनका जो है पूरा कैरियर जो है तबाह कर दिया गया है।
चलिए, आपने देखा अभी हमारे साथ युवा जुड़े थे और उन्होंने किस तरह से बेरोज़गारी पर बोला और निजीकरण पर उनका दर्द जो था आपने सुना। तो आप क्या सोचते हैं इन सब चीज़ों पर, बेरोज़गारी पर, महंगाई पर आपके क्या कमेंट्स हैं? आप इसमें कमेंट बॉक्स में करके बताइए।